Miscellaneous exercise question 16। देखिए इसमें क्या दिया है, if cos y is equal to x cos a plus y with cos a does is not equal to plus minus one, तो आपको प्रूफ क्या करना है, d y by d x ये होगा, आपको प्रूफ करना है। तो अब कैसे किया जाए, तो जो गिवन इक्वेशन इसको आप डिफ्रेंशिएट करेंगे और d y by d x को आप सेपरेट करके बाकी सारे टर्म को आप आर एच एस में ले जाएंगे, ले जाएंगे तो जो आपका है आंसर आ जाएगा। तो आएगा कि नहीं आएगा एक बार हम करके देखते हैं। तो ये जो इक्वेशन दिया है इसको आप डिफ्रेंशिएट करो, तो इसको आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये equation d by d x of cos y हो गया। राइट हैंड साइड में आएंगे तो इसमें प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, तो x d by d x of cos a plus y, इस तरीके से इसको लिख सकते हैं आप, cos a plus y हो गया plus cos a plus y, अब d by d x of x हो जाएगा। ठीक है, cos y का यहाँ डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, ये होगा माइनस माइनस साइन वाई, इसके बाद हो जाएगा d y by d x. ठीक है, अब इधर यहाँ पे x, cos का माइनस साइन होगा तो माइनस साइन यहाँ लगा दो और साइन ब्रैकेट में a plus y होगा। इसके बाद अगले स्टेप में d by d x of a plus y हो जाएगा। इधर आ जाइए, cos का यहाँ तो ऐसे ही रहेगा cos a plus y, इसके बाद d by d x of x ये वन होगा, इंटू वन कर दो। अब यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं आप, आ, इसको हम लिख सकते हैं minus x sine a plus y. अब जो है इसका डिफ्रेंशिएशन देखिए ए का तो ज़ीरो हो जाएगा, ए कांस्टेंट है, ये d y by d x होगा, तो हम क्या करते हैं यही चेंजेस कर देते हैं इसका, इसमें आप यहीं पे कर दो d y by d x. ठीक है, तो और ये वन को तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ऐसा बन जाएगा। अब देखिए हम क्या करेंगे, इस टर्म को एल एच एस में ले जाएंगे, तो ये जो माइनस वाला टर्म इधर जाके प्लस बन जाएगा, ये ऐसे ही यहीं रहेगा। ठीक है, तो यहाँ इसको हम लिख सकते हैं minus sine y into d y by d x और plus x sine a plus y into d y by d x, ऐसे लिख दिया। अब आर एच एस में ये इसको ऐसे ही रहने दो, कॉस ए प्लस वाई ऐसे ही रहेगा। अब हम क्या करें, इन दोनों में से d y by d x इसको कॉमन निकाल लो, तो d y by d x अगर कॉमन आ जाएगा तो देखिए यहाँ क्या बचा, minus sine y plus x साइन ए प्लस वाई ऐसा, और यहाँ पे है कॉस ए प्लस वाई। अब आप क्या करो, ये पूरे टर्म को यहाँ इसके डिनोमिनेटर में ले जाओ, तो d y by d x is equal to cos A plus y whole divided by minus sine y plus x sine A plus y. अब इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, हम ये इक्वेशन देखेंगे, ये इसको अभी यहाँ रहने देंगे। अब इस इक्वेशन से हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, इस इक्वेशन से हम x की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, cos a plus y को इसके नीचे ले जाओ तो हम लिख सकते हैं cos y upon cos a plus y, ऐसे आप लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा x, ये गिवन इक्वेशन से, तो ये x की वैल्यू आपको यहाँ सब्स्टिट्यूट करनी है, ठीक है, ये x की वैल्यू आपको यहाँ सब्स्टिट्यूट करनी है। तो जब इसको हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा रब किया जाए, देखिए तो इस इक्वेशन में x की जगह ये रख रहा हूँ तो हमको मिलेगा d y by d x is equal to, ये हो जाएगा cos a plus y whole divided by minus sine y, तो एज it is रहेगा, यहाँ आप लिखेंगे प्लस x की जगह cos y upon cos A plus y, इस तरीके से आप लिखेंगे into sine A plus y, यहाँ पे इंटू में लिख देता हूँ साइन ए प्लस वाई, इस तरीके से आप कर देंगे, ठीक है। तो समझ में आया अभी हमने क्या किया, सब्स्टिट्यूट कर दिया x की वैल्यू। अब आपको इसको सिंप्लीफाई करना है, तो देखिए हम क्या करें, ये cos है एलसीएम ले लेंगे, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर ये इसके ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो यही जो चीज़ है आपको ऐसे लिखना है cos a plus y, यहाँ पे इसका एलसीएम हो गया cos a plus y, और यहाँ पे ये cos और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा minus sine y and cos A plus y, ऐसे लिखेंगे, और प्लस में आ जाएगा यहाँ पे ये cos y into sine A plus y, ऐसे लिख सकते हैं इसको। अब ये जो है cos a plus y, ये ऊपर जाके cos a plus y से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमको क्या मिलेगा d y by d x is equal to, ये बन गया cos square A plus y. अब जो डिनोमिनेटर वाला टर्म है तो देखिए इसको हम पहले लिखेंगे, इसको मैं लिख लेता हूँ sine A plus y into cos y, फिर उसके बाद माइनस Sine y into cos A plus y, इस तरीके से लिख लिया, ये पूरा डिनोमिनेटर में। अब देखिए यहाँ पे हम साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा सकते हैं। इसको अगर ए मान लें, इसको हम बी मान लें, तो sine A cos B minus sine B cos A, तो साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला यहाँ अप्लाई हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा cos square A plus y और डिनोमिनेटर में साइन, ठीक है, ए क्या है, ये है ए माइनस बी, यानी A plus y minus y, तो वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, केवल साइन ए बचेगा। तो जो हमारा जो, जो चीज़ प्रूव करना था वो आ गया, क्या मिल गया, cos square A plus y divide में है साइन ए, और यही चीज़ हमको प्रूफ करनी थी, तो ये देखिए हमारा प्रूफ हो गया।